नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र कुमार शर्मा आपका स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल पे, जिसका नाम है Jks vlogs rewa में। आज हम 2022 इको के सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करेंगे कि इसमें से इस गाड़ी में आपके सेफ्टी, आपके लिए सेफ्टी फीचर क्या-क्या दे रखे हैं। तो आइए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ पहला सेफ्टी फीचर। पहला सेफ्टी फीचर इसमें दोस्तों देखेंगे, यहाँ पे एयर बैग दे रखे हैं। पहला एयर बैग आपके स्टीयरिंग में आता है, ड्राइवर स्टीयरिंग पे, और दूसरा एयर बैग आपका आता है ड्राइवर के साइड वाले पे, मतलब पैसेंजर सीट पे। ये दोनों चीज़ें अनिवार्य कर दी हैं सरकार की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग। तो पहले एक आता था, सिर्फ ड्राइवर साइड में आता था, लेकिन अब आपको दो एयरबैग हर गाड़ी में मिलेंगे ही मिलेंगे। और ये आपको दूसरी बात मैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि आप हमेशा सीट बेल्ट ज़रूर लगाएं। अपने बारे में ना सोचें, अपने परिवार के बारे में सोचें। जब आप अपने परिवार के बारे में आप सोचेंगे तो सीट बेल्ट आप अवश्य ही लगाएंगे। और दूसरी बात, आप पैसे दे रहे हैं इसके, आप इसको, इसके इन दोनों एयर बैग के 25 से तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करते हैं कंपनियों को, तो आप क्यों ना इसको यूज़ करें। आप बिल्कुल यूज़ करें दोस्तों, इससे बहुत ज़्यादा एडवांटेज हैं और आपसे ज़्यादा आपके पूरे परिवार, आपको तो एडवांटेज मिलेगा मिलेगा, आपके पूरे परिवार को भी एडवांटेज मिलेगा। तो आप कभी भी अपने परिवार को भी साइड में बैठाते हैं अपने बगल में, तो सीट बेल्ट ज़रूर लगाएँ, ताकि आने वाली जनरेशन आपको कॉपी करे और वो जब आप पहनने लग जाएंगे तो आने वाली जनरेशन भी सीट बेल्ट हमेशा पहनेगी। तो ये इसके पहला फीचर था जो कि काफ़ी सबसे बेस्ट और सबसे एडवांस फीचर है किसी भी गाड़ी के लिए। और जो दूसरा फीचर है दोस्तों, मैं उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। दूसरा फीचर है आपके ब्रेकिंग, ब्रेकिंग से रिलेटेड, कि जो आपकी ब्रेक को ज़्यादा स्मूथ, ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस, ब्रेकिंग को ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस के साथ प्रोवाइड कराता है, जिसको बोलते हैं एबीएस। एबीएस दोस्तों ये आपके लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। ये एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम है। इसका एडवांटेज ये है कि जब कभी आप गाड़ी पे एकाएक ब्रेक मारते हैं तो गाड़ी आपकी स्किड नहीं करती। जैसे कि कुछ पहले गाड़ियाँ आती थी वो विदाउट एबीएस आती थी, तो उसका, उसमें क्या होता था, जब आप ब्रेक मारते थे तो उसमें क्या होता था, गाड़ी स्किड कर जाती थी और कई बार बारिश में तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी दोस्तों। तो आपको एबीएस भी, आप सरकार की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग एबीएस भी मिलेगा, जिसे बोलते हैं एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम। ये आपकी गाड़ी जब आप ब्रेक लगाते हैं तो एकाएक, जैसे कभी पैनिक इस टाइम पे आपने ये ब्रेक अप्लाई किया, कोई भी गाड़ी का ब्रेक अप्लाई किया जिसमें कि एबीएस लगा हुआ है, तो कम डिस्टेंस में ही आपकी गाड़ी रुक जाएगी विदाउट एनी स्किड। जो तीसरा फीचर है दोस्तों वो है आपके डोर पे दिया जाता है। जैसे कि अब आइए मैं दोस्तों आपको दिखाता हूँ।
तीसरा फीचर आता है चाइल्ड लॉक का, जो कि आपके दोनों डोर्स, पैसेंजर डोर्स पे दिया जाता है। आइए मैं दिखाता हूँ दोस्तों, ये है चाइल्ड लॉक। इसको चाइल्ड लॉक हमेशा अप्लाई करके रखें, आप चाहे बच्चे बैठा रखे हों या पैसेंजर बैठा रखे हों, हमेशा ही चाइल्ड लॉक को आप ऑन करके रखें। ये ऑन हो गया लॉक और ये हो गया अनलॉक। तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि आपकी गाड़ी अंदर से नहीं खुलेगी, आपको बाहर से ही खोलना पड़ेगा। तो इसका एडवांटेज ये होगा कि अगर बच्चे बैठे हैं गाड़ी पे तो अगर बार-बार हैंडल पे भी उनका हाथ चला जाता है एकाएक, तो गाड़ी की जो डोर हैं वो ओपन नहीं होंगे दोस्तों। इसका जो चौथा फीचर है, सेफ्टी फीचर्स की अगर बात कर ही रहे हैं तो सीट बेल्ट को हम नहीं भूल सकते, जो कि पीछे रियर में भी आपको सीट बेल्ट प्रोवाइड किया जाता है। ये देखिए दोस्तों, ये सीट बेल्ट है। रियर सीट में भी आपको सीट बेल्ट मिल जाता है, क्योंकि सेफ्टी फीचर्स की बात करें और सीट बेल्ट की बात ना करें तो उसका कोई मीनिंग नहीं है, मतलब नहीं निकलता। तो यहाँ पे अगर आप, हालाँकि कोई इतना वो नहीं है कि सीट बेल्ट आप हमेशा वेयर करके ही रखें, पीछे वाले, फ्रंट वाले तो आपको हमेशा वेयर करके मतलब पहन के ही रखना चाहिए, लेकिन सीट बेल्ट पीछे भी कंपनी ने दे रखा है कि आप पीछे वाले पैसेंजर भी सीट बेल्ट को यूज़ कर सकते हैं। इसका अगला फीचर है दोस्तों, जब कभी भी आप गाड़ी को हाई स्पीड पे रन करते हैं, जैसे कि आ, कभी आपकी गाड़ी 80 आप नहीं चलाना चाहते, 80 की स्पीड में 80 प्लस नहीं चलाना चाहते, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जब भी आपकी गाड़ी 80 के कांटे पे जाएगी, ये जो कांटा है ये यहाँ पे 80 की स्पीड में अगर टच करता है तो आपको एक बीप बीप सुनाई देगी। उससे ये पता चलेगा कि आपकी गाड़ी जो है 80 किलोमीटर प्रति आवर्स की स्पीड से ज़्यादा जा रही है, तो कृपया उस पर भी आप ध्यान ज़रूर रखें दोस्तों। तो इस बात के लिए भी आपको ध्यान रखना है कि आपकी गाड़ी ज़्यादा स्पीड पे चलती है तो वहाँ पे भी आपको बीप सुनाई देती है। इसका अगला जो फीचर है दोस्तों, सेफ्टी फीचर्स की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं अगला फीचर भी बता दूँ कि यहाँ पे आपको सीट बेल्ट रिमाइंडर भी मिलेगा। इसमें आपको लंबी लंबी बीप आती हैं, पाँच से दस मिनट तक ये बीप चलती रहेगी। यहाँ पे आपको ये शो करेगा कि आपने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा है, तो वो भी आपको याद दिलाता रहेगा कि आप कृपया सीट बेल्ट ज़रूर लगाएँ दोस्तों। और जो अगला सेफ्टी फीचर्स की बात करें वो आता है रियर पार्किंग सेंसर। आइए मैं दिखाता हूँ दोस्तों इसका रियर पार्किंग सेंसर। इसमें दो रियर पार्किंग सेंसर दिए जाते हैं दोस्तों, जिससे कि आपको एडवांटेज ये मिलता है कि जब कभी आप रिवर्स करते हैं गाड़ी को, ये देखिए दोस्तों, ये पहला रिवर्स पार्किंग सेंसर है दोस्तों, ये दूसरा रिवर्स पार्किंग सेंसर है दोस्तों। तो इसका एडवांटेज ये हो जाता है कि जब कभी आप गाड़ी को रिवर्स करते हैं तो जब कोई ऑब्जेक्ट आपकी गाड़ी के पास आता है तो ये बीप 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 मतलब आवाज़ कर देने लगता है, जिससे आपको समझ में आ जाता है कि कोई ऑब्जेक्ट या कोई चीज़ हमारी गाड़ी के पास आ रही है, जिससे कि कोई भी एक्सीडेंट होने से बचाव होता है दोस्तों। तो ये था दोस्तों इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स की बात, जो कि मैंने आपको बताया, जो मुझे पता थी। हाँ, अगर आपको कोई इससे अलग कोई फीचर पता है सेफ्टी के बारे में तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएँ, ताकि मुझे भी सीखने को मिले कि इसमें और कुछ सेफ्टी फीचर्स आते हैं। बाकी ये गाड़ी का वॉक अराउंड मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों गाड़ी का वॉक अराउंड। ये गाड़ी आपको कैसी लगती है दोस्तों ज़रूर बताएँ। ये गाड़ी और इस गाड़ी में इतने फीचर मेरे समझ से काफ़ी हैं दोस्तों, क्योंकि पहले के जो गाड़ियाँ आती थी उनमें इतने फीचर भी नहीं होते थे। तो आज के ज़माने के हिसाब से दोस्तों ये फीचर्स काफ़ी तो नहीं पर ठीक हैं, बहुत अच्छे हैं। ये देखिए दोस्तों, कमेंट पे ज़रूर बताएँ दोस्तों कि ये गाड़ी मेरी आपको कैसी लगी और मेरी ये छोटी सी कोशिश आपको कैसी लगी, ये ज़रूर बताएँ दोस्तों। और आपको गाड़ी ईको के बारे में कैसा लगता है, कैसे आपके ओपिनियन है, ये ज़रूर बताएँ दोस्तों। तो आपको ये मेरी कोशिश अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कीमती समय देने के लिए। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ और प्लीज़ सब्सक्राइब करें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। Thank you.